हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
झारखंड में महाशिवरात्रि के तोरण द्वार पर बवाल, पलामू में दो पक्षों में पत्थरबाजी, दुकानें फूंकी, धारा 144 लगाई, इंटरनेट बंद। झारखंड में पलामू के पांकी बाजार में महाशिवरात्रि के लिए लगाए गए तोरण द्वार के कारण बुधवार को विवाद हो गया। दो पक्षों में जमकर पत्थरबाजी हुई, मस्जिद से पत्थर फेंके गए, जिसके बाद दूसरे पक्ष ने मस्जिद पर पत्थर चलाए। कई दुकानों में तोड़फोड़ की गई, पथराव में कुछ पुलिसकर्मियों के घायल होने की खबर है। पांकी में धारा 144 लगा दी गई है और इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। झारखंड सरकार के गृह विभाग ने टेलीकॉम कंपनियों को आदेश दिया है कि 16 जनवरी के शाम 4 बजे तक इंटरनेट सेवा बंद रखे, यानी कि आज शाम 4 बजे तक इंटरनेट सेवा बंद रहेगा। पांकी बाजार पूरी तरह से बंद है, सड़क पर पत्थर बिखरे पड़े हैं। एक पक्ष के लोगों का कहना है कि तोरण द्वार लगाने के बाद दूसरे पक्ष ने उसे तोड़कर फेंक दिया, इसका विरोध किया तो पत्थरबाजी शुरू हो गई, मस्जिद से पत्थर चलाए गए। इतना पथरा हुआ कि सड़क के चारों तरफ पत्थर बिखरे हैं। मस्जिद के बाहर की दुकानों को आग के हवाले कर दिया गया। कुछ लोगों का कहना है कि पेट्रोल बम से भी हमला किया गया, हालांकि पुलिस ने इसकी पुष्टि नहीं की है। इस पूरे विवाद के बाद बुधवार को इलाके में धारा 144 लगा दी गई है। पुलिस पूरे इलाके पर नजर रख रही है और मामले को शांत कराया गया है। दूसरी तरफ तोरण द्वार को लेकर अब भी तनाव है। प्रशासन दोनों पक्षों से बात कर मामला सुलझाने की कोशिश कर रहा है। आज गुरुवार को मोरहाबादी में जुटेंगी राज्य भर की सहिया, फिक्स मानते ईपीएफ और पेंशन की मांग। राज्य सरकार की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। एनएचएम अनुबंध पारा चिकित्सा कर्मियों का आंदोलन लगातार जारी है, तो वहीं बीते 23 जनवरी से राज्य भर की बयालीस हजार सहिया भी हड़ताल पर है। राज्य सरकार के द्वारा जब कोई पहल नहीं किया गया है, तब झारखंड प्रदेश स्वास्थ्य सहिया संघ के बैनर तले गुरुवार को राजभवन के समक्ष धरना देने का निर्णय लिया गया है। बताते चले कि स्वास्थ्य विभाग की रीढ़ माने जाने वाली सहिया अपनी छह सूत्री मांगों को लेकर आंदोलनरत है। सहिया संघ की महासचिव माया सिंह ने कहा है कि राज्य सरकार हमें एक फिक्स प्रोत्साहित राशि अठारह हजार रुपये प्रति माह दे, साथ ही सहियाओं को राज्यकर्मी का दर्जा दे, 30 दिन कार्य दिवस के साथ चौबीस हजार प्रति माह मानदेय का भुगतान किया जाए, ईपीएफ और पेंशन का लाभ मिले। इसके साथ एक ठोस नियमावली विधानसभा से पारित करने की मांग की जा रही है। झारखंड प्रदेश स्वास्थ्य सहिया संघ ने राज्य भर की सहियाओं से अपील की है कि वे बड़ी संख्या में रांची पहुंचे। संघ द्वारा सभी को मोरहाबादी मैदान में जुटने का निर्देश दिया गया है। यहां से रैली की शक्ल में राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन करने के लिए सभी पहुंचेंगी। Ramgarh upchunav को लेकर यूपीए गठबंधन की बैठक, सीएम hemant soren की अध्यक्षता में बनी रणनीति, कहा बूथ स्तर तक गठबंधन के प्रत्याशी की जीत के लिए दिखाएं अपना दमखम।
Ramgarh upchunav को लेकर बुधवार को सीएम हेमंत सोरेन ने यूपीए के घटक दलों के साथ बैठक की। कांके रोड सीएम हाउस में हुई इस बैठक में रामगढ़ उपचुनाव में यूपीए गठबंधन के प्रत्याशी की जीत सुनिश्चित कराने को लेकर रणनीति बनाई गई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने यूपीए के आला नेताओं से रामगढ़ उपचुनाव के सियासी समीकरण के मद्देनजर बिंदुवार चर्चा की तथा पूरी ऊर्जा के साथ चुनावी मैदान में उतरने का निर्णय लिया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गठबंधन के सभी नेताओं को एकजुटता दिखाते हुए एक बार फिर रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव में जीत का परचम लहराने का मंत्र दिया। मौके पर गठबंधन के प्रत्याशी बजरंग महतो ने मुख्यमंत्री के समक्ष प्रचार प्रसार से लेकर अन्य मुख्य बिंदुओं पर चर्चा की। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बैठक में उपस्थित यूपीए के सभी आला नेताओं तथा रामगढ़ विधानसभा के विभिन्न प्रखंडों से पहुंचे कार्यकर्ताओं से कहा है कि वे रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव में विरोधियों को मुंहतोड़ जवाब देने के लिए तैयार रहें। सभी कार्यकर्ता एकजुट रहें तथा बूथ स्तर तक गठबंधन के प्रत्याशी की जीत के लिए अपना दमखम लगाएं। रांची में 16 से 18 फरवरी तक राज्य स्तरीय सहाय योजना खेलकूद प्रतियोगिता आज मुख्यमंत्री करेंगे उद्घाटन। झारखंड के उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों में खेल और खेल प्रतिभाओं को बढ़ावा देने के लिए राज्य की हेमंत सोरेन सरकार ने सहाय योजना की शुरुआत की है, जिसके अंतर्गत पहले चरण में नक्सल प्रभावित पांच जिलों पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, खूंटी, गुमला एवं सिमडेगा के 14 से 19 वर्ष के युवक युवतियों की फुटबॉल, हॉकी, एथलेटिक्स और वॉलीबॉल खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। यह खेल प्रतियोगिता 16 से 18 फरवरी तक रांची के विभिन्न स्टेडियम में खेला जाएगा। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज गुरुवार को रांची के बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में इस खेल प्रतियोगिता का उद्घाटन करने पहुंचेंगे। बुधवार को आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में खेल निदेशक सरोजनी लकड़ा ने इसकी जानकारी दी है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
रामगढ़ के मांडू में वाहन चेकिंग के दौरान करीब साढ़े छह लाख रुपए बरामद। रामगढ़ के मांडू थाना के समीप एनएच तैंतीस में ड्यूटी में तैनात स्टैटिक सर्विलांस टीम ने वाहन जांच के दौरान एक स्कॉर्पियो से छह लाख चालीस हजार रुपए बरामद किया। इसके बाद ड्यूटी पर तैनात दंडाधिकारी मधुसूदन ठाकुर के निर्देश पर पुलिस की टीम वाहन को जब्त कर थाना ले आई। विभागीय प्रक्रिया पूरी करने के बाद दंडाधिकारी ने सभी रुपए को बंद लिफाफे में सील कर मांडू थाना को सुपुर्द कर दिया। बताया गया है कि रामगढ़ उपचुनाव को लेकर जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त द्वारा गठित स्टैटिक सर्विलांस टीम बुधवार को वाहनों की सघन जांच पड़ताल कर रही थी। तभी कोडरमा से रांची जाने के क्रम में स्कॉर्पियो में सवार मधुआटांड़ कोडरमा निवासी वीरेंद्र कुमार यादव के वाहन की भी जांच की गई। इस क्रम में दंडाधिकारी समेत पुलिस की टीम वाहन की तलाशी ली, जिसमें वाहन के अंदर एक नीले रंग की फाइल में रखे रुपए पर नजर पड़ी, जिसे पदाधिकारियों ने जब्त कर लिया।
झारखंड के नए डीजीपी अजय कुमार सिंह ने पद संभालते ही कहा, साइबर क्रिमिनल्स और संगठित अपराधियों की खैर नहीं। झारखंड के नए पुलिस महानिदेशक अजय कुमार सिंह ने बुधवार को पदभार ग्रहण कर लिया। पदभार संभालते ही सूबे के पुलिस महानिदेशक ने साइबर क्रिमिनल्स और संगठित अपराध से जुड़े लोगों को चेतावनी दी। कहा कि साइबर क्राइम और संगठित अपराध से जुड़े लोग सुधर जाएं, पुलिस उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगी। साथ ही उन्होंने नक्सलियों को भी कड़ा संदेश दिया है कि उनके खिलाफ ऑपरेशन चलता रहेगा। पदभार ग्रहण करने के बाद डीजीपी अजय कुमार सिंह ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर से विज्ञप्ति जारी कर कहा गया है कि राज्य के नवनियुक्त पुलिस महानिदेशक अजय कुमार सिंह ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवासीय कार्यालय में उनसे मुलाकात की। सीएमओ की ओर से इसे शिष्टाचार भेंट बताया गया। पंचायत सचिव और क्लर्क की नियुक्ति के लिए शॉर्टलिस्ट हुए अभ्यर्थी, जेएसएससी ने मांगा जिले का विकल्प। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने पंचायत सचिव और निम्न वर्गीय लिपिक पद पर नियुक्ति के लिए हाल में ही शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों से जिले का विकल्प मांगा है। इसके लिए आयोग की वेबसाइट पर जाकर अपने मन मुताबिक जिले का चयन कर सकते हैं। जिले के चयन के लिए 20 फरवरी तक वेबसाइट ओपन रहेगी। विकल्प के मुताबिक ही अभ्यर्थियों की नियुक्ति पदों की रिक्ति के आधार पर संबंधित जिला में की जाएगी। आयोग ने सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पर पंचायत सचिव के लिए 1542 और लोअर क्लर्क के लिए छह सौ सड़सठ अभ्यर्थियों की सूची जारी की थी। अब आयोग ने पंचायत सचिव के लिए 35 और लोअर क्लर्क के लिए दो और अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया है। खूंटी पुलिस के समक्ष बाल नक्सली ने किया सरेंडर, हत्या और पुलिस के साथ मुठभेड़ में था शामिल। तपकरा क्षेत्र के रहने वाले बाल नक्सली ने बुधवार को पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण किया। आत्मसमर्पण करने वाला नक्सली एक लाख का इनामी नक्सली सुखराम गुड़िया दस्ते में शामिल था। मिली जानकारी के अनुसार सरेंडर करने वाला नक्सली कई हत्या और पुलिस के साथ मुठभेड़ में शामिल था। पुलिस ने बताया है कि तपकरा थाना और रनिया थाना में इस बाल नक्सली के खिलाफ केस दर्ज है। साल 2022 में तपकरा के लोहाजिमी गांव में एक हत्याकांड को अंजाम दिया था। वहीं रनिया थाना क्षेत्र के कोटांगेर गांव में पुलिस के साथ मुठभेड़ में भी बाल नक्सली शामिल था। पुलिस की पूछताछ में बाल नक्सली ने बताया है कि सुखराम गुड़िया हंडिया दारू, चिकन और मटन खिलाने का लालच देकर ले गया था। एक साल तक जंगल में रखा, उसके इशारे पर घटनाओं को अंजाम देते थे। बाल नक्सली ने यह भी बताया है कि सुखराम दस्ते में अभी भी कई बाल नक्सली शामिल हैं। कृषि शुल्क बढ़ोतरी के खिलाफ व्यवसायियों की अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू, पहले दिन 100 करोड़ का नुकसान। रांची के पंडरा बाजार समिति, जहां रोजाना हजारों की संख्या में दुकानदारों और खरीदारों की भीड़ लगी रहती थी, लेकिन बुधवार को यह भीड़ नहीं दिखी। इसकी वजह थी कि बुधवार से व्यवसायियों ने कृषि शुल्क बढ़ोतरी के खिलाफ अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। आंदोलन के पहले दिन करीब 100 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है।
व्यवसायियों के हड़ताल की वजह से रांची सहित पूरे राज्य में खाद्य अन्न के अलावे सब्जी और फलों के थोक और खुदरा व्यवसाय प्रभावित हुए हैं। हड़ताल के पहले दिन रांची के पंडरा बाजार समिति और अपर बाजार में पूरी तरह से व्यवसायी कारोबार ठप रहा। हड़ताल के समर्थन में झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पदाधिकारियों की ओर से पंडरा बाजार समिति में हाथ में काला झंडा लेकर प्रदर्शन किया। झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष किशोर मंत्री ने कहा है कि कृषि शुल्क बढ़ोतरी से आम लोगों पर महंगाई का बोझ बढ़ेगा। उन्होंने कहा है कि सामानों के दाम बढ़ेंगे और सरकार को जितनी राजस्व मिलने की उम्मीद है उससे ज्यादा क्षति होगी। आज आदिवासी अधिकार महारैली में चमरा चिग्गा भरेंगे हुंकार, रखेंगे सोलह सूत्री मांग। झामुमो के बिशुनपुर विधायक चमरा लिंडा और सिसई विधायक जिग्गा सुसारन होरो आज आदिवासी महारैली में हुंकार भरेंगे। 16 फरवरी को रांची के एचईसी जगन्नाथ मैदान, प्रभात तारा मैदान धुरवा में आयोजित इस महारैली में आदिवासी मुद्दे से जुड़ी सोलह सूत्री मांग रखे जाने की बात कही गई है। कहा जा रहा है कि रैली के बहाने वे अपने ही सरकार को घेरेंगे। रैली की तैयारी पूरी कर ली गई है, जिसमें लाखों की संख्या में आदिवासियों के भाग लेने का दावा किया जा रहा है कि रैली में दक्षिणी छोटानागपुर और कोल्हान के आदिवासियों के भाग लेने की संभावना जताई गई है। इस रैली की शुरुआत दिन के 12 बजे होगी। देवघर में शिव बारात से पाबंदियां हटाने के लिए निशिकांत ने हाईकोर्ट में दाखिल की जनहित याचिका। देवघर जिले में महाशिवरात्रि पर निकलने वाली शिव बारात का मामला झारखंड हाईकोर्ट तक जा पहुंचा है। जिला प्रशासन द्वारा जारी शिव बारात से जुड़े नियमों और रूट से संबंधित नोटिफिकेशन के खिलाफ गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने हाईकोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की है। बता दें कि देवघर जिला प्रशासन ने शिव बारात में हाथी घोड़ा शामिल नहीं करने, 12 फीट से ऊंची झांकी नहीं लगाने समेत कई दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसे लेकर शिव बारात आयोजन समिति ने आपत्ति दर्ज कराई है। शिव बारात से पाबंदियां हटाने के लिए सांसद निशिकांत दुबे ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। निशिकांत दुबे की ओर से अधिवक्ता प्रशांत पल्लव, दिवाकर उपाध्याय और पार्थ जलान पक्ष रखेंगे। हेमंत सरकार ने राज्यपाल रमेश बैस के सम्मान में विदाई समारोह की आयोजित। राज्य सरकार की ओर से बुधवार को कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवासीय परिसर में राज्यपाल रमेश बैस के सम्मान में विदाई समारोह आयोजित की गई। राज्यपाल रमेश बैस को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो, मंत्री जोबा मांझी, मंत्री आलमगीर आलम, मंत्री रामेश्वर उरांव, मंत्री सत्यानंद भोक्ता, मंत्री बन्ना गुप्ता, मंत्री बादल पत्रलेख ने सप्रेम पुष्पगुच्छ भेंट कर भावभीनी विदाई दी। इस अवसर पर राज्यपाल रमेश बैस की धर्मपत्नी रामबाई बैस भी उपस्थित रही। मुख्यमंत्री की धर्मपत्नी कल्पना सोरेन ने रामबाई बैस को सप्रेम बुके भेंट कर उनको भावभीनी विदाई दी। राज्यपाल रमेश बैस ने सभी के प्रति आभार व्यक्त किया।
देवघर में शिव बारात को लेकर प्रशासनिक फरमान पर बिफरे गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे, बोले अब होगी आर पार की लड़ाई। देवघर में निकलने वाली शिव बारात में जिला प्रशासन बाधा डालना चाहती है, यह बातें गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने पत्रकारों से बात करते हुए कही। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के इशारे पर देवघर डीसी शिव बारात को नहीं निकालने देना चाहते हैं। आरोप लगाया है कि शिव बारात में बाधा डालना चाहती है जिला प्रशासन, अब आर पार की लड़ाई होगी। सांसद ने बताया है कि शिवरात्रि महोत्सव समिति के अध्यक्ष अभिषेक आनंद झा के साथ मिलकर प्रशासन के आदेश के तीन बिंदुओं पर आपत्ति जताते हुए हाईकोर्ट में पीआईएल कर दिया है। इसमें रूट लाइन, धारा 144 और जिला प्रशासन की बैठक में जनप्रतिनिधियों को आमंत्रित नहीं करने को लेकर हाईकोर्ट में पीआईएल दाखिल किया गया है। आज 16 फरवरी को ही हाईकोर्ट में सुनवाई की संभावना है। हाईकोर्ट के आदेश के बाद ही आगे की लड़ाई होगी। देवघर में भी होगा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, पंद्रह देशों के डेलीगेट लेंगे भाग। झारखंड में रांची के बाद देवघर में भी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन होगा। जी ट्वेंटी सम्मेलन में पंद्रह देशों के डेलीगेट भाग लेंगे। इसमें US, UK, France, Germany, Spain समेत यूरोप के अन्य देशों के डेलीगेट भाग लेंगे। इस बात की जानकारी गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने दी। सांसद डॉक्टर दुबे ने बताया है कि जी ट्वेंटी सम्मेलन देश के 200 शहरों में होना है। झारखंड में यह सम्मेलन केवल रांची में निर्धारित थी, लेकिन भारत सरकार ने रांची के साथ साथ बाबा की नगरी देवघर में भी अप्रैल में जी ट्वेंटी का संभावित सम्मेलन तय की गई है। देवघर में डिजिटल इंडिया पर कॉन्क्लेव होगा। सम्मेलन में भाग लेने वाले डेलीगेट आईटी सेक्टर के होंगे। इसमें विदेश की कई आईटी कंपनियों के प्रमुख भी भाग लेंगे। आईटी पर आधारित इस सम्मेलन से संताल परगना में आईटी सेक्टर में निवेश के साथ साथ युवाओं के रोजगार की संभावना भी बढ़ सकती है। इस रफ्तार का कहर, दो बाइक की सीधी टक्कर होने से दादा और पोते की गई जान, हादसे में चार लोग गंभीर रूप से घायल, रांची रिम्स रेफर। बड़ी खबर गढ़वा से, जहां गढ़वा थाना क्षेत्र के जाटा गांव में निर्माणाधीन एनएच फोर लेन पर दो बाइक की सीधी टक्कर में दादा और पोते की मौत हो गई, जबकि चार लोग घायल बताए जा रहे हैं। सभी घायलों को बेहतर इलाज के लिए रिम्स रांची रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि गढ़वा थाना क्षेत्र के जाटा गांव में एनएच फोर लेन पर दो बाइक की टक्कर में दादा और पोते की मौत हो गई। लोगों ने बताया है कि निर्माणाधीन एनएच फोर लेन पर केटीएम बाइक और हीरो सुपर स्प्लेंडर बाइक में जोरदार टक्कर हुई, जिसमें गढ़वा थाना क्षेत्र के टोरी गांव निवासी मुस्तफा अंसारी की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि इलाज के दौरान मृतक के दादा निजामुद्दीन अंसारी की मौत सदर अस्पताल में हो गई। बता दें कि दोनों बाइक पर तीन तीन लोग सवार थे। घटना में दो की मौत हो गई और शेष चार लोग गंभीर रूप से घायल हैं, जिसे बेहतर इलाज के लिए रिम्स रांची रेफर कर दिया गया है।
रांची सदर की सीडीपीओ बनी आराधना, 22 अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग। झारखंड सरकार ने 22 बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है। इसके तहत धनबाद सदर की सीडीपीओ आराधना को रांची सदर का सीडीपीओ बनाया गया है। इस संबंध में समाज कल्याण, महिला एवं बाल विकास विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। शिव बारात में शामिल होने के लिए महासमिति ने मुख्यमंत्री को किया आमंत्रित। श्री शिव बारात आयोजन महासमिति पहाड़ी मंदिर रांची के एक प्रतिनिधि मंडल ने बुधवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री आवासीय परिसर में मुलाकात के दौरान सीएम को 18 फरवरी 2023 को महाशिवरात्रि के अवसर पर आयोजित होने वाले श्री शिव बारात में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया। मुख्यमंत्री ने प्रतिनिधिमंडल से शिव बारात के आयोजन के लिए की जा रही तैयारियों की जानकारी ली। छह डीएसपी और 200 इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग अगले आदेश तक स्थगित। झारखंड पुलिस के छह डीएसपी और 200 इंस्पेक्टरों का छह वीक का इंट्रोडक्शन कोर्स की ट्रेनिंग अगले आदेश तक स्थगित कर दिया गया है। इसे लेकर आईजी ट्रेनिंग के द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। आईजी ट्रेनिंग के द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि इन सभी पुलिसकर्मियों को 19 फरवरी को झारखंड पुलिस अकादमी हजारीबाग में योगदान करने का आदेश निर्गत किया गया है। इस आदेश को अपरिहार्य कारणों से स्थगित किया जाता है। रांची में आयोजित महारैली में जिले से शामिल होंगे दस हजार से अधिक लोग। अपनी हक और अधिकार को बचाने सहित कुर्मी महतो जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग के विरोध में 5 मार्च को रांची के मोरहाबादी मैदान में आदिवासी के द्वारा महारैली का आयोजन किया गया है। इस महारैली में पश्चिमी सिंहभूम से भी दस हजार से अधिक लोग शामिल होंगे। इसे लेकर कोल्हान आदिवासी एकता मंच ने बुधवार को एक बैठक की। बैठक मंच के अध्यक्ष देवेंद्र नाथ चांपिया की अध्यक्षता में आदिवासी हो समाज महासभा कला एवं संस्कृति भवन हरिकुट्टू में हुई। इसमें जिले के सभी आदिवासी विधायक, सांसद, जनप्रतिनिधि एवं विभिन्न सामाजिक संगठन सहित अगुवाकर्ताओं को आमंत्रित किया गया था। बैठक में महारैली के सफल एवं व्यापक आयोजन के लिए नौ सदस्य समिति का भी गठन किया गया। सांसद निशिकांत दुबे पर पीड़क कार्रवाई पर रोक बरकरार। आचार संहिता मामले में बुधवार को हुई सुनवाई। आचार संहिता उल्लंघन मामले में दर्ज हुई थी प्राथमिकी। आचार संहिता उल्लंघन मामले को लेकर दर्ज पांच अलग अलग मामले पर सांसद निशिकांत दुबे पर पीड़क कार्रवाई करने से लगी रोक को झारखंड हाईकोर्ट ने बरकरार रखा है। बुधवार को झारखंड हाईकोर्ट में इस मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई जस्टिस गौतम चौधरी की कोर्ट में हुई। उन्होंने सांसद निशिकांत दुबे पर की जा रही कार्रवाई पर रोक जारी रखी है। वहीं कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई दूसरे सक्षम बैच में भेजने को कहा है। साल 2021 में हुए मधुपुर विधानसभा उपचुनाव के दौरान सांसद निशिकांत दुबे पर गलत ट्वीट करने और बयानबाजी करने को लेकर आचार संहिता उल्लंघन का मामला दर्ज हुआ था।
छत्तीसगढ़ अधिवेशन को लेकर कांग्रेस की उच्च स्तरीय बैठक, बंधु तिर्की हुए शामिल। कांग्रेस सामाजिक न्याय में विश्वास रखने वाली पार्टी है। झारखंड जैसे छोटे राज्य से मुझे स्थान देकर कांग्रेस ने यह साबित किया है कि कांग्रेस सभी के विचारों को प्राथमिकता देने वाली पार्टी है। ये बातें झारखंड के पूर्व मंत्री बंधु तिर्की ने बुधवार को दिल्ली में आयोजित कांग्रेस की उच्च स्तरीय बैठक के दौरान कही। उन्होंने कहा कि देश के सभी भूभागों से विचारों को एक मंच पर लाकर कांग्रेस सभी के हितों का ध्यान रखती है। यह दर्शाता है कि पार्टी पूर्णतः लोकतांत्रिक ढांचे पर विश्वास करती है। दरअसल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पचासीवां अधिवेशन छत्तीसगढ़ में 24 से 26 फरवरी को होना है। इसी को लेकर कांग्रेस ने सामाजिक न्याय एवं सशक्तिकरण उप समिति की बैठक बुलाई थी। सिमडेगा के कोलेबिरा में फौजी की पत्नी की गोली मारकर हत्या। कोलेबिरा थाना क्षेत्र के शाहपुर ओमबेकरा गांव में अज्ञात अपराधियों ने एक महिला की गोली मारकर हत्या कर दी। मृतका की पहचान शाहपुर कोमबेकरा निवासी 26 वर्षीय किरण देवी के रूप में हुई है। वह थल सेना में कार्यरत जवान सुरेंद्र महतो की पत्नी थी। जानकारी के मुताबिक दो बाइक पर सवार चार लोग किरण देवी के घर पहुंचे और घर का दरवाजा तोड़कर घर के अंदर प्रवेश कर गए। इसके बाद किरण देवी जिस कमरे में सोई थी उसका भी दरवाजा तोड़कर कमरे में घुसकर किरण देवी को गोली मार दी, जिससे घटनास्थल पर ही उसकी मौत हो गई। घटना को अंजाम देने के बाद सभी अपराधी फरार हो गए। परिजनों द्वारा घटना की जानकारी कोलेबिरा पुलिस को दी गई। सूचना मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया।